विराट से ही प्यार करती है और वो अब पत्र लेखा के साथ नहीं रह सकता इसलिए वो गुस्त यहाँ पर पत्र लेखा की कई चीज़ों इगनोर करते नाजर आएगा जो समराट हमेशिया पत्र लेखा को इंपोर्टेंस देता है उसकी हर बात का ख्याल रखता है अब वही समराट उसे इगनोर करते दिखेगा राजी सिवानी का नाम भी अब समराट जिस तरह जो उससे सवाल पुछे की समराट उस पर वड़क जाता है है और कहती है कि तुम्हें इस मेलतर में पढ़ने की का रहे हैं तुम्हें है फुरसत ही कहां होती है तुम्हें या इस दो सइप सब्सक्रां में और जिए हैं और वहीं से तुम्हें ही पता चला है ना ये राजीव के बारे में तो उसी से जाके पूछ लो और वो उस पर इस तरह से भढ़केगा और पत्र लेखा भी भढ़क जाएगी और कहते कि मैं इस घर की घर बड़ी बहूं ये हूं वो हूं तो समराड भी कहते था है अगर तुम इस घर की बव हो तो मैं साइद तुम्हारा पती हूं ये तुम्हें कितनी पार याद दिलाने के जर्रत है पत्र लेखा और वो उस पर भढ़कते नजर आएगा और पती होने का हक भी जताते नजर आने वाला है और यहाँ पर देखने को मिलेगा कि वो विराड का नाम लेते ही यापर पत्र लेखा कोई बहाना बना नहीं पाएगी और गुसे में उस पर उसे कहते हैं कि हाँ मैं विराड से के साथ खुश आती हूं तुम ये सुनना चाहते हो ना समराड और वो उस पर काफी बक्त वीजे से बात करते नजर आएगे समराड को साथ पता चल जाएगा कि पत्र लेखा समराड के साथ बिलकुल नहीं रहना चाहती और देखने को मिलेगा दूसरी तरफ यहाँ पर विराड और साही दोनों करीब आ रहे हैं वो भी सिवानी भुवा और आजिव की शादी को लेकर तो दूसरी तरह यहां पर देखना इंटरसिंग होगा कि समराट का इग्नोर करना पत्र लिखा को कितना भारी पड़ता है और क्या पत्र लिखा समराट से प्यार करेगी भी या नहीं